Good evening one and all. आज का लेक्चर चालू करते हैं हम। आज के लेक्चर में जो हम टॉपिक कवर करने वाले हैं वो है capacity and level of service analysis. तो सबसे पहले हम capacity के बारे में बात कर लेते हैं कि capacity होता क्या है। ठीक है, capacity को मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि मैक्सिमम आवरली रेट जिस पे पैसेंजर या व्हीकल किसी पर्टिकुलर पॉइंट से या रोड के किसी पर्टिकुलर सेक्शन से पास हो रहे हैं during a given time and under some prevailing roadway traffic and control condition. ठीक है, यानी कि मैं बोल रहा हूँ कि जो आपके पैसेंजर है या व्हीकल है किसी पॉइंट से पास होंगे या किसी यूनिफॉर्म सेक्शन से पास होंगे रोड के किसी पर्टिकुलर समय में और अंडर सम प्रिवेलिंग कंडीशन। ठीक है, अब ये प्रिवेलिंग कंडीशन क्या हो सकती है, रोड की, ट्रैफिक की और सब कंट्रोल कंडीशन होती है। तो ये तो इसका जो मैक्सिमम आवरली रेट है उसको मैं capacity बोल सकता हूँ। ठीक है, अब सबसे पहले मैं यहाँ मैक्सिमम आवरली रेट की जो बात कर रहा हूँ तो मैक्सिमम आवरली रेट क्या हो सकता है, जो पीक आवर होता है उसका यूजुअली जो पीक पंद्रह मिनट होता है उसको मैं मैक्सिमम आवरली रेट बोल सकता हूँ। ठीक है, तो अब ये जो मेरा capacity हो गया वो in terms of passenger capacity और व्हीकल capacity मैं बता सकता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर जब मैं capacity को डिफाइन कर रहा हूँ तो capacity को मैं सब प्रिवेलिंग रोडवे ट्रैफिक और कंट्रोल कंडीशन में डिफाइन कर रहा हूँ। तो अगर कुछ रोडवे ट्रैफिक और कंट्रोल कंडीशन चेंज होगी तो मेरी capacity भी चेंज होगी। ठीक है, और मैं ये भी बोल रहा हूँ कि ये एक पर्टिकुलर पॉइंट या सेक्शन के लिए मैं ये चीज़ें बोल रहा हूँ। ठीक है, तो अगर मैं पॉइंट या सेक्शन को चेंज करूँगा यानी चेंज इन टाइम और स्पेस होगा तो आपकी capacity भी चेंज होगी। ठीक है, अब मैं ये बोलना चाह रहा हूँ कि capacity फिर एक हिसाब से सिंगल वैल्यू तो हो ही नहीं है। ठीक है, अब क्या हो रहा है कि इस हिसाब से मैं अगर फ्लो रेट की वैल्यू निकालूँ तो ऐसा भी पॉसिबल हो सकता है कि जो हमारी capacity, capacity है उससे ज़्यादा हमारी फ्लो रेट की वैल्यू आ जाए। ठीक है, तो इसको मैं कॉन्ट्राडिक्शन टू capacity की डेफिनेशन नहीं बोलूँगा क्योंकि ये तो एक एक्सपेक्टेड कंडीशन हो गई है और हमारी जो capacity है वो डिफरेंट हो सकती है डिफरेंट डेज पे और different time in a day पे डिफरेंट हो सकती है। ठीक है, अब capacity में के बारे में थोड़ी सी और बात कर लेते हैं हम कि और क्या-क्या चीज़ें हम capacity के बारे में जान सकते हैं। ठीक है, मान लो कि एक पर्टिकुलर रोड का सेक्शन है, वहाँ पर capacity है आपकी 2000 व्हीकल पर आवर पर लेन इतनी वेलोसिटी पर। ठीक है, और इतनी जब एक, एक, एक केस ऐसा है जब आपकी capacity है 1900 vehicle per hour पर lane at velocity of 80 kilometre per hour.
ऐसा भी हो सकता है कि कैपेसिटी हो गई 2800 vehicle per hour for both direction at velocity of 100 kilometre per hour. तो मान लो कि ऐसी मैं कुछ वैल्यू निकालता हूँ कैपेसिटी की, तो ये जब मैं वैल्यू निकालता हूँ कैपेसिटी की, तो ये वैल्यूज़ को मैं एक्सपेरिमेंटली तो फाइंड नहीं करता हूँ, तो ये वैल्यू को मैं स्टैटिस्टिकली डिराइव करता हूँ। तो मैं कैपेसिटी की जब वैल्यू निकालता हूँ तो मैं बहुत सारे सेक्शनों पे एनालिसिस करता हूँ और स्टैटिकली मैं कैपेसिटी की वैल्यू निकालता हूँ। ठीक है, अब मैंने पहले ही बोला कि जो वैल्यू हो सकती है ट्रैफिक फ्लो की वो कैपेसिटी से ज़्यादा भी हो सकती है। ठीक है, या ज़रूरी है कि वो नहीं भी हो सकती है और हो भी सकती है, दोनों बात हो सकती है। अब ये जो कैपेसिटी की वैल्यू है ये काफ़ी टाइम पे अपनी जो वैल्यू है ओरिजिनल वैल्यू से गिर सकती है, क्योंकि हर समय तो आइडियल कंडीशन है नहीं। तो प्रिवेलिंग कंडीशन के हिसाब से अगर या तो अगर नॉन आइडियल कंडीशन है तो कैपेसिटी की वैल्यू भी आपकी डिक्रीज हो सकती है। तो कैपेसिटी का थोड़ा नॉलेज होना ज़रूरी था एल ओ एस को पढ़ने से पहले, हमने वो जान लिया है। अब एल ओ एस पे आते हैं, एल ओ एस होता क्या है। ठीक है, तो एल ओ एस होता है एक क्वालिटेटिव मेजर। ठीक है, एल ओ एस एक क्वालिटेटिव मेजर होता है। ठीक है, अब इसमें हम क्या करते हैं कि इस क्वालिटेटिव मेजर में हम ऑपरेटिंग या ऑपरेशनल कंडीशन है ट्रैफिक स्ट्रीम में, उसके बारे में डिस्क्राइब करते हैं। तो उसके डिस्क्रिप्शन को क्वालिटेटिव मेजर मेजर करते हैं हम with the help of L O S. ठीक है, तो किस क्वालिटी ऑफ ट्रैफिक है उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी हमको एल ओ एस के द्वारा। अब ऑपरेटिंग कंडीशन की जो ग्रेडिंग होती है एल ओ एस में, वो अल्फ़ाबेट ए से एफ तक होती है। मतलब छः प्रकार से हम ग्रेडिंग करते हैं लेवल ऑफ सर्विस में। ठीक है, अब यहाँ पर जो ए कंडीशन है एल ओ एस ए, यहाँ पर ट्रैफिक बेस्ट क्वालिटी का रहता, ट्रैफिक में बेस्ट क्वालिटी ऑफ सर्विस मिलती है, लेकिन एफ में वर्स्ट क्वालिटी ऑफ सर्विस मिलती है। अब क्या होता है कि जो एल ओ एस का पर्पस है ये इंडिकेशन ऑफ सर्विस मेजर्स देता है। ठीक है, सर्विस मेजर में अगर मैं बात करूँ तो क्या स्पीड है व्हीकल की, कितना ट्रैवल टाइम लग रहा है ड्राइवर को, ये फ्रीडम टू मैन्यूवर फ्रीली है ना, फ्रीडम टू मैन्यूवर, या फिर ट्रैफिक इंटरप्शन कितना है, ड्राइवर को कितना कंफर्ट है, ये कन्वीनियंस ऑफ ड्राइवर क्या है, ये सारी चीज़ें सर्विस मेजर में आती है। तो इसके बारे इसके बारे में, इसके इंडिकेशन के बारे में हमको एल ओ एस जानकारी देता है। ठीक है, तो अब इन चीज़ों से फ़ायदा क्या होगा ये भी देख लेते हैं। इन चीज़ों के द्वारा जो ड्राइव जो क्वालिटी है है ना, किसकी, ड्राइवर ड्राइवर की ड्राइवर के एक्सपीरियंस की, उसके बारे में हमें पता चल जाता है। ठीक है, तो ये हमें लेटर ए से लेके एफ तक पता चल जाता है, इसलिए लेवल ऑफ सर्विस छः तरीके से हमने क्लासीफाई करी है। ठीक है, तो ये बेसिक चीज़ें हो गई है अपनी एल ओ एस से रिलेटेड आगे और बात करते हैं। अब अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर क्या है कि इंटेंशन ऑफ एल ओ एस की बात करूँ मैं तो इसकी इंटेंशन होती है to relate traffic service quality to given flow rate of traffic. ठीक है, ये इंटेंशन ऑफ एल ओ एस होता है। और it is a term which designate a range of operating condition on a particular type of facility. ठीक है, फैसिलिटी यानी रोड फैसिलिटी। ठीक है, तो अब मैंने पहले ही बता दिया था कि यहाँ पर हम छः अल्फ़ाबेट्स के द्वारा लेवल ऑफ सर्विस डिनोट करते हैं। तो ये जो six L O S letter है इनको कौन डिनोट करता है? हाईवे कैपेसिटी मैनुअल डिनोट करता है। ठीक है, और ये सब जो डेफिनेशन है ये measure of effectiveness of that particular facility पे निर्भर करती है। और अब जो मेजर ऑफ इफेक्टिवनेस हो गया है इसमें आपका ट्रेवल टाइम हो गया व्हीकल का, कितनी डेंसिटी है रोड पे व्हीकल की, कितना डिले हो रहा है, स्पीड ऑफ व्हीकल क्या है, इन सब चीज़ों पे ये चीज़ें निर्भर करती है। ठीक है, अब measure of effectiveness defining L O S in highway capacity manual 2000 के बारे में मैं बात कर लेता हूँ। अगर ट्रैफिक अनइंटरप्टेड है, ठीक है, तो अगर फ्री वेस है तो मुझे डेंसिटी देखना पड़ेगी, मल्टी लेन है, मल्टी लेन हाईवे है तो मुझे डेंसिटी देखनी पड़ेगी। अगर टू लेन हाईवे है तो मुझे average travel speed, average travel speed देखनी पड़ेगी व्हीकल की, या परसेंटेज टाइम स्पेंड फॉलोइंग। अगर कोई छोटी गाड़ियाँ हैं, कार है, उसके आगे कोई बड़ी ट्रक चल रही है तो काफ़ी समय कार का उस बड़े ट्रक को फॉलो करते हुए निकल जाएगा, तो परसेंटेज टाइम स्पेंड फॉलोइंग भी मुझे निकालना पड़ेगा। तो सारी चीज़ें है, इन सब चीज़ों के बारे में मुझे नॉलेज होना चाहिए, तो तब जाके मुझे एल ओ एस की डेफिनेशन के बारे में मैं कुछ अच्छे से बात कर सकता हूँ। ठीक है, अगर मैं इंटरप्टेड फ्लो की बात करूँ, जैसे सिग्नल इंटरसेक्शन हो गया है या अनसिग्नलाइज इंटरसेक्शन हो गया है, तो यहाँ पर मुझे कितना कंट्रोल डिले है इसका नॉलेज होना चाहिए। अब कंट्रोल डिले जो होता है ये सेकंड पर व्हीकल के टर्म में हो सकता है। ठीक है, अब अर्बन स्ट्रीट है, जो शहर में जो रोड होती है वहाँ पर एवरेज कितना ट्रेवल, ट्रेवल स्पीड है व्हीकल की, उसका नॉलेज भी होना चाहिए, ताकि मैं मेजर ऑफ इफेक्टिवनेस के बारे में प्रॉपर नॉलेज रख सकूँ और क्या एल ओ एस है उसके बारे में अपना कमेंट कर सकूँ। ठीक है, तो ये काफ़ी सारी बेसिक बेसिक चीज़ें थी जो हमने जानी है। आगे बढ़ते हैं। अगर सीमेटिक Concept के रूप में मैं एल ओ एस को समझता हूँ तो एक डायग्राम के थ्रू मैं एल ओ एस को समझने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर क्या करा है हमने, छः लेवल ऑफ सर्विस बताई है, ऑपरेटिंग स्पीड और वॉल्यूम एंड कैपेसिटी रेशो के हिसाब से। ऑपरेटिंग स्पीड को मैंने वाई एक्सिस पे प्लॉट करा है और वॉल्यूम बाय कैपेसिटी रेशो को मैंने कहाँ प्लॉट करा है, एक्स एक्सिस पे प्लॉट करा है। ठीक है, तो यहाँ से मेरे पास छः रेंज आ गई है, किसकी, एल ओ एस की, A B C D E F. तो ये जो एल ओ एस की सर्विस है ए, यहाँ पर क्या होगा, जो स्पीड होगी, जो ट्रेवल टाइम होगा, जो फ्रीडम टू मैन्योर होगी, जो इंटरेप्शन होगा ट्रैफिक पे, वो अलग होगा, ठीक है। और बी में अलग होगा, सी में अलग होगा, डी में अलग होगा, ई एफ सब में अलग अलग होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों के बारे में भी हम बात कर लेंगे। इसके लिए हमने एक टेबल बनाया है, टेबल के थ्रू हम इसको और अच्छे तरीके से समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर वॉल्यूम बाय कैपेसिटी रेशो जब बढ़ता है, स्पीड में चेंज होती है, तो हम कौन सी लेवल ऑफ सर्विस प्रोवाइड करवा पा रहे हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में हमें नॉलेज मिलने वाला है, ठीक है। अब एक और चीज़ हम देख लेते हैं कि फैक्टर्स अफेक्टिंग एलओएस क्या होता है, ठीक है। काफ़ी सारे फैक्टर्स होते हैं जो लेवल ऑफ सर्विस को अफेक्ट करते हैं, जैसे स्पीड और ट्रेवल टाइम मैंने बोला था, ट्रैफिक इंटरेप्शन बोला था, फ्रीडम टू ट्रेवल है ना, ड्राइवर का कंफर्ट, कन्वीनियंस, ऑपरेटिंग कॉस्ट, ठीक है। ये मैं ब्रीफ में बता रहा हूँ। अगर मुझे इसको डिटेल में बात करनी है फैक्टर्स अफेक्टिंग एलओएस के, तो मैं क्या हो सकता है कि दो मेन फैक्टर होते हैं, एक तो roadway roadway factors and traffic factor. जो रोडवे फैक्टर है वहाँ पर सबसे पहले जो फैक्टर होता है वो लैंड विड्थ का होता है। अब यहाँ पर हाईवे कैपेसिटी मैनुअल बोलता है कि 3.6 मीटर जो होती है लैंड विड्थ वो आइडल होती है, लेकिन जैसे ही लैंड विड्थ घटती है तो आपकी कैपेसिटी घटने लग जाती है। अब लैंड विड्थ घटेगी, आपकी कैपेसिटी घटेगी, तो एलओएस भी अफेक्ट होगा। अब मैं लेटरल क्लियरेंस भी एक पॉइंट होता है। अब जैसे आपकी रिटेनिंग वॉल हो गई, अबटमेंट हो गया, साइन पोस्ट हो गया, या लाइट पोस्ट या पार्क कार हो गई, ठीक है। अगर ये सब चीज़ें edge of traffic lane lane से 1.8 मीटर से कम दूरी पर हो तो कैपेसिटी घटेगी। मैंने बोला ये सारी चीज़ें एज ऑफ ट्रैफिक लेन से 1.8 मीटर से 1.8 मीटर से कम दूरी पर हो। अगर 1.8 मीटर से ज़्यादा दूरी पर हो तब तो ठीक है, लेकिन कम दूरी पे है तो कैपेसिटी घटेगी, ठीक है। इसी प्रकार से रोडवेज फैक्टर में एक इम्पोर्टेंट फैक्टर हो गया विड्थ ऑफ शोल्डर। अगर नेरो शोल्डर है आप, आपकी रोड का, तो नेरो शोल्डर के कारण भी effective width of traffic lane घटेगी और व्हीकल की एक टेंडेंसी रहेगी कि वो सेंटर ऑफ the pavement को फॉलो करें, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट फैक्टर ग्रेड भी हो गया। अगर जो ग्रेड होती है, ग्रेड भी स्पीड ऑफ द व्हीकल को अफेक्ट करेगी और ख़ास करके हैवी व्हीकल की स्पीड को। अब कहीं पे अगर इंटरसेक्शन मौजूद है तो इंटरसेक्शन के कारण भी जो फ्री फ्लो ऑफ ट्रैफिक है वो अफेक्ट होगा और कैपेसिटी अफेक्ट हो जाएगी। अगर अलाइनमेंट की बात करूँ, अगर जो मेरा अलाइनमेंट है या ज्योमेट्री ऑफ रोड है वो डिज़ायर्ड स्टैंडर्ड का नहीं है तो कैपेसिटी डिक्रीज होगी, तो एलओएस भी अफेक्ट होगा। अगर सरफेस कंडीशन अच्छी नहीं है, मतलब अगर डेटोरेटेड या पुअरली मेंटेन रोड है तो कैपेसिटी अफेक्ट होगी, एलओएस अफेक्ट होगा। तो ये काफ़ी सारे रोडवे फैक्टर्स है जो आपकी एल ओ एस और कैपेसिटी को अफेक्ट करेंगे। अब इसमें एक होता है, सॉरी ये सब चीज़ें होती है रोडवे फैक्टर। अब इसमें ट्रैफिक फैक्टर भी होते हैं। अगर परसेंटेज ऑफ कॉमर्शियल व्हीकल की मैं बात करूँ तो ये भी एक ट्रैफिक फैक्टर है।
तो परसेंटेज ऑफ कॉमर्शियल फैक्टर की बात कर लेता हूँ। अगर लार्ज कॉमर्शियल व्हीकल है तो ट्रैफिक स्ट्रीम को दो तरीके से अफेक्ट कर सकता है। जो बड़े बड़े व्हीकल है कॉमर्शियल व्हीकल, वो पैसेंजर कार के कंपेयर में पहली बात तो ज़्यादा स्पेस घेरेंगे और इनकी जो ऑपरेटिंग कैपेबिलिटी है वो पैसेंजर कार के कंपेयर में पुअर होती है। ठीक है, अब ये ऑपरेटिंग कैपेबिलिटी किस टर्म में हो सकती है? जो एक्सेलरेशन है उसके टर्म में, डी एक्सेलरेशन के टर्म में हो सकती है, या ability to maintain speed in upgrade इसके टर्म में भी हो सकती है। ठीक है, एक और इम्पोर्टेंट ट्रैफिक फैक्टर हो गया डायरेक्शनल डिस्ट्रीब्यूशन। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है in case of two lane highway capacity. ठीक है, इसके अलावा अगर मुझे और डिटेल में बात करनी तो काफ़ी सारी I R C के अप्रोचेस भी होती है कि अपने को कितनी क्या स्पीड रखनी है, ये सारी चीज़ें होती हैं। ठीक है, अब यहाँ पर मैं एक और इम्पोर्टेंट बात बोल दूँ कि जो सर्विस फ्लो रेट होता है वो डिस्क्रीट वैल्यू होती है। ठीक है, अब यहाँ पर हम आगे बढ़ते हैं, एग्जाम्पल के थ्रू हम ये जो लेवल ऑफ सर्विस है छः प्रकार की, उनके बारे में हम कुछ बात कर लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर मैं, अब आप देख रहे हो कि जो लेवल ऑफ सर्विस ए है तब क्वालिटी कितनी है, फ्री फ्लो वाली क्वालिटी है। अब यहाँ पर जो व्हीकल है अपनी फ्री फ्लो स्पीड से जाता है, तो ये फ्री फ्लो स्पीड क्या होती है? Free flow speed equal to होती है base free flow speed minus adjustment of speed for lane width, right shoulder lateral clearance width, sorry right shoulder lateral clearance adjustment, और कुछ एडजस्टमेंट लेन के कारण भी आपको करना पड़ता है, कुछ एडजस्टमेंट आपको इंटरचेंज डेंसिटी के लिए भी करना करना पड़ता है। तो इन एडजस्टमेंट के कारण भी आपकी बेस जो आपकी स्पीड होती है फ्री फ्लो स्पीड वो थोड़ी कम होती है। मैं वापस बताता हूँ, जो फ्री फ्लो स्पीड होती है it is base free flow speed minus adjustment for lane width minus adjustment for right shoulder lateral clearance minus adjustment for number of lanes minus adjustment for interchange density होता है। ठीक है, मान लो कि जब लेवल ऑफ सर्विस ए है और स्पीड आपकी जो है वो 80 किलोमीटर पर आवर है, तो यहाँ पर मान लो कि इस पर्टिकुलर केस में जो व्हीकल बाय कैपेसिटी का रेशियो है वो पॉइंट सिक्स है। ठीक है, तो इस कंडीशन में क्या हो सकता है कि वॉल्यूम और डेंसिटी ऑफ व्हीकल तो बहुत कम है, इसके कारण क्या है कि जो व्हीकल है अपनी हाई स्पीड पे जा सकता है और डिज़ायर स्पीड मेंटेन कर सकता है ईजीली। ठीक है, लेकिन अब मैं जब लेवल ऑफ सर्विस बी में बात करूँगा तो अभी फ्लो तो स्टेबल है, लेकिन जो डिज़ायर स्पीड मेंटेन करने में व्हीकल को कुछ एफर्ट लगेगा और कुछ ना कुछ एक्सेप्टेबल डिले हो सकता है। ठीक है, अब मैं लेवल ऑफ सर्विस सी की बात करता हूँ तो यहाँ पर भी कंडीशन ऐसी है कि स्टेबल फ्लो तो रहेगा आपका, लेकिन स्पीड और जो मैन्यूवरेबिलिटी है है ना, वो मोर क्लोजली कंट्रोल बाय रहेगा हायर वॉल्यूम। ठीक है, अब यहाँ पर भी एक्सेप्टेबल डिले हो सकता है व्हीकल को और कुछ न कुछ ब्लॉकेजेस हो सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ भी आप देख रहे हो कि जो स्पीड थी व्हीकल की, अगर यहाँ अस्सी है तो यहाँ कुछ ना कुछ गिरावट आएगी स्पीड में। व्हीकल बाय कैपेसिटी रेशो धीरे धीरे क्या हो रहा है, बढ़ते जा रहा है। अब आप लेवल ऑफ सर्विस डी की बात कर लेते हैं। तो जब लेवल ऑफ सर्विस डी की बात कर रहा हूँ तो अब फ्लो अनस्टेबल फ्लो की तरह अप्रोच करता है। अब यहाँ पे स्पीड में और कमी आने लग जाती है, लेकिन व्हीकल बाय कैपेसिटी रेशो में कुछ ना कुछ इंक्रीज होने लगता है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि टॉलरेबल ऑपरेटिंग स्पीड मेंटेन रहती है, लेकिन टॉलरेबल डिले भी होने लग जाता है, ऐसा डिले जिसको हम सहन कर सकें। ठीक है, अब इसके बाद और अगर हम बात करें, अगर ट्रैफिक और बढ़ेगा तो अनस्टेबल फ्लो की तरफ हम मूव करेंगे, मतलब क्वालिटी डिग्रेड होने लग जाएगी। अब इससे क्या होगा, जो आपकी स्पीड है व्हीकल की उसमें और कमी आएगी और वही और वॉल्यूम बाय कैपेसिटी का जो रेशो है उसमें इंक्रीज होने लग जाएगा। अब यहाँ पर भी माइनर डिस्टर्बेंस आने लग जाएँगे, जिसके कारण ब्रेकडाउन की स्थिति हो जाएगी और व्हीकल यहाँ पर लो लो ऑपरेटिंग स्पीड पे जाएगा और कई बार कुछ मोमेंट के लिए स्टॉपेज ऑफ व्हीकल हो जाएगा और यहाँ पर भी टॉलरेबल डिले होगा। लेकिन अगर क्वालिटी और डिग्रेड हुई तो कंजेस्टेड फ्लो की कंडीशन आ जाएगी लेवल ऑफ सर्विस एफ में। अब यहाँ पर क्या होगा, फोर्स फ्लो होगा। ठीक है, अब यहाँ पर स्पीड बहुत कम हो जाएगी, जैसे यहाँ पर चालीस थी तो यहाँ पंद्रह हो गई, वॉल्यूम बाय कैपेसिटी का रेशो यहाँ हो, हो सकता है वन के करीब आ जाए और ब्रेक डाउन ऑफ फ्लो हो जाएगा यहाँ पे और कैपेसिटी ड्रॉप हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ ऐसा केस हो, हो सकता है कि जो आपका स्पीड है वॉल्यूम है ये जीरो के पास जा सकता है और लंबे लंबे समय के लिए स्टॉपेज हो सकता है, व्हीकल की क्यू बन सकती है और रिस्ट्रिक्शन हो सकता है काफ़ी सारी, है ना। तो ये रिस्ट्रिक्शन डाउनस्ट्रीम डायरेक्शन में हो सकता है। तो ये लेवल ऑफ सर्विस को हमने छः कैटेगरी में डिवाइड करा है और उन सभी चीज़ों के बारे में हमने डिफरेंस पढ़ा है कि अगर ए वाला लेवल ऑफ सर्विस है तो ज़्यादा कंफर्ट है, ज़्यादा स्पीड है, लेकिन वॉल्यूम बाय कैपेसिटी का रेशो कम है। ठीक है, लेकिन अगर एफ की तरफ जाऊंगा मैं, स्पीड कम होगा लेकिन वॉल्यूम बाय कैपेसिटी का रेशो बढ़ेगा, लेकिन यहाँ पर क्या होगा, अनस्टेबल कंडीशन की तरफ मैं बढ़ता जाता हूँ, आखिरी में कंजेस्टेड फ्लो की कंडीशन आ जाती है। ठीक है, और काफ़ी सारी चीज़ों के मैंने मैंने ये जाना है कि कब ज़्यादा देर के लिए गाड़ी रुकती है, कब कम देर के लिए रुक रुक सकती है। तो सारी चीज़ें हमने आज कवर कर ली लेवल ऑफ सर्विस में। ठीक है, अब ये आखिरी में एक और पॉइंट है, जो कैपेसिटी होती है आपकी क्वालिटेटिव मेजर होती है, सॉरी कैपेसिटी क्वांटिटेटिव मेजर होती है और एल ओ एस क्वालिटेटिव मेजर होती है। ठीक है।